Hello friends, welcome back to my channel Wings To Fly. इस वीडियो में हम क्लास थ्री की इंग्लिश बुक का चैप्टर टू की poem Bird Talk के एक्सरसाइजेस करेंगे। और अगर आपने इसका explanation video नहीं देखा है तो मैंने उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां जाके देख लीजिएगा। So let's go through the exercises. First is reading is fun. So our first question is name the two birds in the poem. अब हमें पोएम में जो टू बर्ड्स के बारे में बताया गया है उनके नाम लिखने हैं। So our answer is the two birds in the poem are Robin and Jay. So poem में जो टू बर्ड्स हैं उनका नाम है रॉबिन और Jay. So second question, what are the three things that people can't do. अब हमें तीन चीज़ बताने हैं जो लोग नहीं कर सकते। So our answer is the people can't grow wings, eat beetles and sit on wires. So जो लोग होते हैं वो विंग्स को ग्रो नहीं कर सकते, बीटल्स को खा नहीं सकते और वायर्स पे बैठ नहीं सकते। Next question, third question, what do birds think of people? People के बारे में बर्ड्स क्या सोचती हैं? So our answer is birds think people are very funny. People के बारे में बर्ड्स सोचती हैं कि लोग बहुत ही मज़ेदार होते हैं। नेक्स्ट है talk time. First imagine what two elephants would say to each other about people. Let them talk about what people look like, what they eat and how they walk. You can say, look at that man's nose, see how small it is. अब आपको इमेजिन करना है कि अगर दो एलिफेंट्स होंगे तो वो पीपल के बारे में, लोगों के बारे में क्या सोचेंगे। तो आपको सिचुएशंस दी गई हैं, what people look like, what they eat and how they walk. आपको इसमें थ्री सिचुएशंस दी गई हैं कि पीपल कैसे दिखते हैं, वो क्या खाते हैं और वो कैसे चलते हैं। तो हम लोग फर्स्ट सिचुएशन करते हैं, what people look like. So पहले एलिफेंट वन बोलता है कि look at that man's nose. Then elephant two बोलता है see how small it is. So पहला एलिफेंट बोलता है कि वो देखो वो आदमी की नाक को, तो दूसरा एलिफेंट बोलता है देखो वो कितनी छोटी है। तो ऐसे हमने फर्स्ट सिचुएशन कर ली है। नेक्स्ट है हमारी second situation, what they eat, वो क्या खाते हैं। सो फर्स्ट पहला एलिफेंट बोलेगा कि Do you know what they eat? तुम्हें पता है कि वे लोग क्या खाते हैं? सो सेकेंड एलिफेंट बोलेगा I don't know, मुझे नहीं पता। It's strange they don't eat grass और बैम्बू। ये बड़ा अजीब है कि वे लोग ग्रास और बैम्बू को नहीं खाते। नेक्स्ट सिचुएशन है how they walk, वो कैसे चलते हैं। सो फर्स्ट एलिफेंट बोलेगा look how those man are walking, देखो वे आदमी कैसे चल रहे हैं। सो सेकेंड एलिफेंट बोलेगा yes they can't walk on four legs, हाँ वे सब चार पैरों में नहीं चल सकते। तो ऐसे हमने ये थ्री सिचुएशंस को कर लिया है। नेक्स्ट है हमारा second point, let's find two things which you can do and the birds can't do, tell the class. अब आपको दो चीज़ें फाइंड करनी हैं जो हम कर सकते हैं, मतलब कि जो इंसान कर सकते हैं और बर्ड्स नहीं कर सकती। सो पहला है we can read books and write but birds can't. हम लोग बर्ड, हम लोग बुक्स को रीड भी कर सकते हैं और राइट भी कर सकते हैं, लेकिन बर्ड्स ऐसा नहीं कर सकती। सेकेंड है we can ride on bicycle but birds can't. हम लोग बाईसाइकिल को चला सकते हैं लेकिन बर्ड्स नहीं चला सकती। तो हमने टॉक टाइम कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट है हमारा टीम टाइम। टीम टाइम में आपको एक एक्टिविटी परफॉर्म करनी है। सो आपको बनाना है finger puppets. So finger puppets बनाने के लिए हम फॉलो करेंगी ये सारी चीज़ें। सो फर्स्ट है हमारा draw your favourite bird on a sheet of paper, cut and colour it. अब आपको फेवरेट, आपकी फेवरेट बर्ड एक पेपर में बनानी है, फिर उसको कलर कर लेना है और कट कर लेना है। जै-, इसमें जैसे कि बना है वैसे भी आपको एक पेपर में बनाना है। Then है take a strip of cloth और पेपर। फिर आपको या तो एक क्लॉथ या तो एक पेपर का स्ट्रिप लेना है। फिर paste the picture of the bird you have drawn on it. फिर आपने जो बर्ड की, अ, पिक्चर ड्रॉ की थी उसको ये स्ट्रिप में आपको चिपका देना है। Then tie the two ends of the strip. फिर आपको ये दोनों एंड्स को टाई कर लेना है ठीक इस तरह। Fix it in your fingers. फिर आपको ऐसे अपने फिंगर्स में उसको फिक्स कर लेना है। Your finger puppet is ready to talk. फिर आपका जो फिंगर पपेट है वो बोलने के लिए तैयार है। Let your puppet fly along with your friends puppets. फिर आप अपने फ्रेंड के पपेट्स के साथ अपने फिंगर पपेट को फ्लाई करने दो। नेक्स्ट है let's write. Let's write में आपको लिखना है।
Listen to the sounds of the birds, make a list of this words. अब आपको बर्ड्स की साउंड्स को सुनना है और उनकी लिस्ट बनानी है। तो फॉर एग्जांपल में दिया है आपको चिर्प चिर्प चिर्प। सो ऐसे हम बनाएंगे कू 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 कोयल, कौ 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 क्रो। कोयल और क्रो कैसे बोलते हैं? कोयल बोलती है कू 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 और क्रो बोलता है कौ कौ कौ। क्रो, क्रो मतलब होता है कौवा। नेक्स्ट है now write four sentences on birds using the following words. अब आपको ये nest, water, chirp, fly, sky और विंग्स की मदद से फोर सेंटेंस बनाने हैं। सो, हम लोग फर्स्ट बनाएंगे birds make their nest on the trees. Birds अपना घोंसला ट्रीज में बनाती हैं, तो इसमें नेस्ट आ रहा है। नेक्स्ट है birds have wings to fly in the sky. Birds के पास विंग्स होते हैं, पंख होते हैं, जिसकी मदद से वे स्काई में उड़ सकती हैं, तो इसमें फ्लाई, स्काई और विंग्स आ रहा है। नेक्स्ट है birds drink water with their beak. Birds अपनी चोंच की मदद से पानी पीती हैं, तो इसमें वाटर आ रहा है। और नेक्स्ट है birds drink water with their beak and birds make a sound chirp chirp. Birds chirp chirp sound, sound बनाती हैं, तो इसमें चिर्प चिर्प आ रहा है। सो ऐसे हमने let's write complete कर लिया है। नेक्स्ट है write words that rhyme with the words given below. अब आपको ये सारे वर्ड्स दिए गए हैं, उसके राइमिंग वर्ड्स आपको इस लाइंस में लिखने हैं। सो आपके लिए फर्स्ट दे दिया गया है। फर्स्ट है ग्रो, नो, थ्रो। वैसे ही आपको बनाना है डे का, थिंक, फनी, ईट और सिंग का। So day, bay, say, think, bring, pink, funny, bunny, money, eat, greet, meet, sing, wing, king. So ऐसे हमने राइमिंग वर्ड्स बना लिए हैं। फिर आपको बोलना है तेज़ तेज़ या लाउड में आपको तेज़ तेज़ बोलना है। Thing, thin, three, this, that, दो, टेन, टॉप, टैंक। ऐसे हमने से अलाउड भी कंप्लीट कर लिया है। सो आज हमने poem Bird Talk के सारे एक्सरसाइज कंप्लीट कर लिए हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। And thank you for watching.